हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल EXAM.91 पे। दोस्तों देखो, जैसा कि मैंने प्रॉमिस किया था कि आपको पेपर से पहले मैं कुछ एक वीडियो प्रोवाइड करूंगा कंप्यूटर का, कि जिसमें आपको कंप्यूटर में जो क्वेश्चंस हमारे आने हैं उनमें से कुछ रिलेटेड ऐसे क्वेश्चंस हो जो आपके पेपर में आ सकें। नहीं आ सकते हैं लेकिन उससे रिलेटेड क्वेश्चंस मिल जाएंगे। और पीपीटी एक ऐसा चैप्टर होता है जिससे हमें क्वेश्चन में हर जगह के पेपर दे, पेपर में क्वेश्चंस देखने को मिलते ही मिलते हैं। और दूसरी एक सबसे बड़ी बात यह भी है कि आप जब पेपर देने जाएंगे तो वहां पे Shortcut Keys आएंगी, और सबसे ज्यादा शॉर्टकट की पूछी जाती है एमएस ऑफिस से, जिसमें एक्सेल, वर्डपैड और पीपीटी के होते हैं, यानी कि पावर पॉइंट के। तो उन्हीं चीज का एक वीडियो मैं आपको यहाँ पे आज प्रोवाइड करूंगा जो आपके पेपर से पहले ही आपको देखने को मिल रहा है। और अभी आप लोग जो है पेपर अभी आज सात बजे से एंट्री होगी, तो नौ बजे से पेपर होगा, तो जो सात बजे की एंट्री आपकी होनी है तो उससे पहले ही मैंने ये वीडियो प्रोवाइड किया है आपको। तो आपके पेपर के लिए आप सभी लोगों को ऑल the best. और दूसरा भाई, सभी लोग पेपर को बिल्कुल अच्छे तरीके से करके आइएगा, क्योंकि आप लोगों को मैंने बहुत प्रैक्टिस कराई है, बहुत कुछ पढ़ाया है, बहुत सी जानकारियां भी प्रोवाइड करी हैं, तो आप सभी लोग उस पेपर को बहुत अच्छे से करके आइएगा। चलिए अब हम लोग यहाँ पे अपनी क्लास स्टार्ट करेंगे। तो देखो यहाँ पे कुछ प्रेजेंटेशन के हमारे पास Powerpoint Presentation या इंप्रेस शॉर्टकट जो होते हैं इनकी कीज हैं। हमारे पास कुछ ऐसी Shortcut Keys हैं जो आपको देखने को मिलेंगी। और ये वीडियो दस से बारह मिनट का वीडियो होगा। आप इसमें अपने आप को बिल्कुल एग्जैक्टली दस से बारह मिनट का क्वेश्चन होगा, बीस पच्चीस क्वेश्चन है और यहाँ पे कुछ Shortcut Keys हैं, ये आप बिल्कुल आसानी से कर लेंगे। और यहीं से आपको लगभग कुछ एक दो क्वेश्चन ऐसे होंगे जो बिल्कुल फंस जाएंगे। देखो कंट्रोल प्लस एस एन जो होता है ये किस लिए होता है, तो ये हमें नई स्लाइड को चालू करने के लिए होता है। और ऐसे ही एक दूसरा आता है control plus shift plus N, ये किस लिए होता है, तो ये मैनेज टेम्पलेट करने के लिए, टेम्पलेट को मैनेज करने के लिए होता है। कंट्रोल प्लस ओ ये किसके लिए होता है, तो ये भाई ओपन करने के लिए होता है। एफ टू किसके लिए होता है, तो एफ टू जो होता है ये हमारे जो भी हम जिस भी जगह पे काम कर रहे हैं तो, तो उसमें एडिट या इंसर्ट, कुछ इंसर्ट करना है, कुछ हमको एडिट करना है, तो वो कैसे करेंगे, तो आप एफ टू को प्रेस कीजिए और वहां से आपको तुरंत क्या मिल जाएगा, आपको एडिट करने का ऑप्शंस मिल जाएगा। कंट्रोल प्लस एस ये क्या काम करता है, तो भाई ये सेव करने का काम करता है। ऐसे ही फिर control plus shift plus S ये किस लिए होता है, तो ये हमको ये सेव एज का काम कर देता है। इससे हम लोगों को सेव एज, जैसे आपकी कोई नाम पहले से सेव की हुई फाइल का नाम है, अब उसमें हमको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, बस सिर्फ और सिर्फ उस फाइल को सेव करना है। क्या करना है, उस फाइल को नए नाम से सेव करना है, तो आप सेव एज का इस्तेमाल कर सकते हैं। चलो कंट्रोल प्लस एम क्या हो जाएगा, ये डुप्लीकेट स्लाइड हो जाएगी। यहां से आप एक स्लाइड जो बनी हुई होती है उसकी डुप्लीकेट बना सकते हैं, ठीक है। चलो ये क्वेश्चंस जितने भी आपको Shortcut Keys मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूं, ये सारी की सारी आपकी पेपर में आई हुई Shortcut Keys हैं। मैं अपने तरफ से कुछ भी नहीं दे रहा हूं, ये सारी की सारी कहीं ना कहीं किसी ना किसी पेपर में आई हुई हैं, तो आप लोग इनको ध्यान देके जरूर पढ़ना। फिर देखो शिफ्ट प्लस एफ थ्री ये क्या करता है, ये ऑब्जेक्ट जो होते हैं हमारे जितने भी उनका डुप्लीकेट बना देता है। ऐसे ही कंट्रोल प्लस एक्स, ये तो खैर आपको पता है कि ये हर जगह पे कंप्यूटर में कहीं पे भी करेंगे तो ये कंट्रोल जो होता है कंट्रोल प्लस एक्स, ये किसी भी चीज को जिसको हम सेलेक्ट कर रखा होता है उसको कट कर देता है।
कट मतलब वो आपका जो है पीछे बैकग्राउंड में चला जाता है, आप उसकी दूसरी जगह पे कहीं पे भी उसको पेस्ट कर सकते हैं। खैर कंट्रोल प्लस सी देखो तो कंट्रोल प्लस सी का काम क्या होता है, वो कॉपी करने के काम में आता है। फिर ऐसे ही कंट्रोल प्लस we देख लो, वो क्या करता है, तो वो जो होता है वो पेस्ट करना, यानी कि अगर हमने किसी चीज को कट कर रखा है कंट्रोल प्लस एक्स के माध्यम से तो हम लोग कंट्रोल प्लस बी से पेस्ट कर सकते हैं। अगर कोई भी आइटम कॉपी कर रखा है कंट्रोल प्लस सी से तो वो भी हम लोग कंट्रोल प्लस बी से पेस्ट कर सकते हैं। ऐसे ही कंट्रोल प्लस जेड, इसका क्या काम होता है, जैसे मान लीजिए हमने कोई काम किया और वो गलत हो गया, लेकिन हमें वापस जाना है तो हमें उसको डिलीट करने का ऑप्शन नहीं है, हम सोच रहे हैं डिलीट ना करें, तो आप तुरंत कंट्रोल प्लस जेड लेंगे और वो अंडू कर देगा। अंडू का मतलब आप बैकग्राउंड में जैसे थे वैसे उस कंडीशन में पिछली वाली पे पहुंच जाएंगे। फिर रीडू, जैसे रीडू का क्या काम होगा, आपने कोई काम किया और डिलीट कर दिया भूल से, लेकिन आपको डिलीट नहीं करना था, तो आप क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस वाई ले लेंगे और आपको वो क्या कर देगा, वापस उसी जैसा बना के फिर से दे देगा। ठीक है, तो मतलब डिलीट की हुई चीज को या खत्म की हुई चीज को फिर से वापस देने के लिए काम किसका होता है, तो वो <clears throat> रीडू का होता है। कंट्रोल प्लस एच ये क्या करता है, ये फाइंड एंड रिप्लेस का काम करता है। कहां पे करता है, तो ये पावर पॉइंट यानी कि प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर में इसका ये काम होता है। चलो आगे बढ़ते हैं। फिर देखो control plus shift plus V देखो, ये पेस्ट स्पेशल का काम करता है। फिर F4 ये ऑब्जेक्ट पोजीशन एंड साइज का काम करता है। F5 ये स्टार्ट स्लाइड शो का काम करता है। शिफ्ट प्लस F5 ये करंट स्लाइड में स्टार्ट करने के काम में आता है। ऐसे ही control plus shift plus F4 5 जो है ये नेविगेटर का काम करता है। नेविगेटर जो कीज होती हैं, जैसे अपर अप, जो एरो कीज होती हैं वो नेविगेटर कीज कहलाती हैं, ऐसे ही ये उसी का काम करता है। चलो F8 ये एडिट पॉइंट का काम करता है। ऐसे कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस एट ये फ्रेम में टेक्स्ट को फिट करने का काम करता है। जैसे हम लोगों ने कोई फ्रेम बनाया और उसमें अगर टेक्स्ट हमारा बाहर निकल रहा है तो उसको मैनेज कैसे करना है, तो आप उसको सेलेक्ट कीजिए, control shift plus eight press कीजिए, वो आपको आपके फ्रेम में इसको फिट कर देगा। चलो भाई अगले तरफ चलते हैं। फिर होम ये फर्स्ट स्लाइड में लेके चला जाएगा आपको, एंड ये अंतिम स्लाइड में लेके चला जाएगा, ESC ये प्रेजेंटेशन को बंद ही कर देगा। और फिर उसके बाद अरे भाई चलो फिर सिर्फ बी लिखा है, इसका मतलब स्कैन जो है आपको इसकी ब्लैक प्रदर्शित करने लगेगा, डब्ल्यू ये व्हाइट कर देता है। Control plus shift plus G ये क्या करता है, ये सिलेक्टेड ऑब्जेक्ट को ग्रुप करना होता है तब इसका काम करते हैं। Control alt plus shift plus G करेंगे तो ये अनग्रुप कर देगा, ठीक, जो ग्रुप किया होगा उसको अनग्रुप कर देगा। ऐसे कंट्रोल शिफ्ट प्लस और फिर प्लस लेंगे तो किसी ऑब्जेक्ट को फ्रंट में लाना होगा तब ये काम करते हैं। ऐसे ही alt plus shift plus F five करते हैं तो ये लास्ट एडिटेड स्लाइड में जंप कर देगा। तो ये कुछ हमारे कुछ ऐसे शॉर्टकट कीज थी जो हमारे पेपर में पूछी जाती हैं, ठीक है, इसलिए मैंने इनका आपको एक वीडियो प्रोवाइड करा जिससे आप लोग जो है इनको सही तरीके से कर पाएं। F3 ये ग्रुप में इंटर करने के काम में आते हैं। कंट्रोल प्लस F3 ये ग्रुप में एग्जिट करने के लिए होते हैं। F7 ये स्पेल चेक करने के लिए होते हैं। कंट्रोल प्लस F7 ये थीजॉर यानी कि जो शब्दकोश होता है उसको करने के लिए होते हैं। ऐसे ही फिर F11 देखो तो ये स्टाइल एवं फॉर्मेटिंग के लिए होता है। उसके अलावा आल्ट प्लस पेज डाउन ये बिना इफेक्ट के अगली स्लाइड पर जाने के लिए किया जाता है। ऐसे ही आल्ट प्लस अगर पेज डाउन करोगे तो ये बिना इफेक्ट के प्रीवियस स्लाइड पर चले जाएगा। ऐसे ही कंट्रोल प्लस पेज अप करोगे तो ये प्रीवियस स्लाइड पर जाने के लिए होगा, और अगर कंट्रोल प्लस पेज डाउन करोगे तो ये नेक्स्ट स्लाइड पर लेके चला जाएगा। तो याद रखना आल्ट के साथ में सीधा चलेगा, कंट्रोल के साथ में उल्टा चलेगा। चलो फिर प्लस की दबाओगे तब क्या होगा, जूम आउट करने के लिए होगा, और शिफ्ट प्लस इंटर करोगे तो ये बिना पैराग्राफ चेंज के लाइन ब्रेक करने के काम आएगा। अगर मल्टीप्लाई की जो जिसके स्टार वाला होता है, अगर आप इसको लेते हो तो विंडो में पेज फिट करने के लिए हो जाएगा। अगर आप डिवाइड की ले करते हो तो ये करंट रिलेक्शन में जूम इन करने के लिए हो जाएगा। अगर left arrow, up arrow, page up या बैक स्पेस या पी लेते हो तो ये बिना इफेक्ट के अगली स्लाइड में आपको लेके चला जाएगा। फिर ऐसे ही अगर आप स्पेस बार लेते हो, राइट एरो लेते हो, डाउन एरो लोगे या पेज डाउन लोगे, इंटर दबाओगे या रिटर्न वाली बटन दबाओगे या एन दबाओगे तो ये अगली इफेक्ट प्ले के लिए होता है, ठीक है। जैसे आपने कुछ स्लाइड बनाए उनमें अगली इफेक्ट जो है आप उससे इनको प्ले कर सकते हो, या तो इंटर दबा लो, रिटर्न दबा लो, एन दबा लो, पेज डाउन कर लो, डाउन एरो कर लो, राइट एरो कर लो और स्पेस बार कुछ भी कर लेंगे तो यहां से आपको ये आपका जो अगला इफेक्ट होगा उसको प्ले कर देंगे। चलो ये तो हमारे थे कुछ शॉर्टकट कीज, ठीक है, जो कि आपको यहां से मिल जाएंगे। और अगर आपको PDF से रिवीजन करना है तो भाई उसको Telegram channel से डाउनलोड कर लेना, Telegram channel पे आपको उपलब्ध हो जाएंगे, ठीक। चलो तो दोस्तों फिर ये वाली जो क्लास यहीं पे समाप्त करेंगे। बाकी आपको कुछ और भी जो क्लासेस हैं कंप्यूटर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वो भी चैनल पे मिल जाती हैं, तो आप पीछे वाले वीडियोस को देख सकते हैं, वहां से भी आपको कुछ क्वेश्चंस फंस जाएंगे। चलो दोस्तों फिर यहाँ आज की ये छोटी वाली क्लास यहीं पे समाप्त करेंगे, मिलेंगे किसी अगली क्लास में, तब तक के लिए सबको जय हिंद और ऑल the best.